दोस्तों ये देखिए, ये है मोर पंख का प्लांट, इसे थूजा भी कहते हैं। और देखिए ये बहुत ही लकी प्लांट है। तो दोस्तों इसमें देखिए कितने सारे बीज आए हुए हैं और ये जो बीज है ना, ये मेरा पक गया है। तो अभी ये बहुत सारे इसमें बीज लगे हुए हैं। तो इसे दोस्तों बीज से भी हम लगा सकते हैं और इसको कटिंग से भी लगा सकते हैं। और ये बहुत ही लकी प्लांट माना जाता है और ये देखने में भी बहुत खूबसूरत होता है। तो अगर हम कटिंग से या बीज से इसको लगाकर बहुत सारे प्लांट बना देते हैं तो हम अपने गार्डन में कई जगह लगा सकते हैं। अगर ग्राउंड फ्लोर है तो ग्राउंड फ्लोर में भी लगा सकते हैं। तो इस तरह बहुत सारे प्लांट तैयार हो जाते हैं। तो दोनों तरीके से लगाना बहुत ही आसान है और बहुत ही आसानी से लग जाता है। तो दोस्तों बीज तो अगर पक जाता है तो उसे बस गमले में डिप कर दीजिए तो वहाँ से प्लांट निकल आता है। लेकिन कटिंग को लगाने के लिए थोड़ा प्रोसेस चाहिए। तो आज हम दोस्तों इसको कटिंग से लगाएंगे और कटिंग से कैसे इसे लगाते हैं वही मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो दोस्तों आप सब कैसे हो? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने कामों में मस्त और व्यस्त भी होंगे। तो अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर जो नए हैं दोस्तों प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, बेल आइकन की घंटी भी प्रेस कर दीजिएगा दोस्तों, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए इस लकी प्लांट को और शुभ प्लांट को, जो देखने में बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है और इसको बहुत ही हरियाली देता है, ये देखने में ग्रीन ग्रीन सा लुक हमेशा रहता है, उसको कटिंग से तैयार करते हैं। तो देखिए ये ब्रांच मैं एक ब्रांच लूँगी, बहुत ज़्यादा इसका मोटा ब्रांच तो नहीं होता है और इसमें से बहुत सारे ब्रांच निकले रहते हैं और इसमें से एक ही ब्रांच मैं निकालूंगी। बहुत ज़्यादा मोटा ब्रांच नहीं होता है, लेकिन हाँ एक थोड़ा सा मोटा देख कर इसमें से मैं निकालूंगी और ऊपर से नहीं निकालूंगी, नीचे से निकालूंगी। अगर ऊपर से मैं कट करूंगी तो मेरा ये पूरा प्लांट का लुक ख़राब हो जाएगा, क्योंकि इस प्लांट का जो शेप होता है वो देखने में बहुत खूबसूरत होता है, इसलिए इसको नीचे से ही कट करूँगी। तो देखिए मैंने एक ब्रांच ले लिया है यहाँ से और उस कटिंग में बहुत सारे ब्रांच हैं देखिए यहाँ पर। तो एक और मैं कटिंग ले लेती हूँ, वो भी मैं नीचे से ही लूँगी ताकि मेरा प्लांट का शो ख़राब ना हो। तो देखिए यहाँ से एक प्ला ये एक ब्रांच ले रही हूँ और ये भी बहुत ज़्यादा मोटा नहीं है लेकिन ठीक ठाक है। तो कुछ ऐसे ब्रांच लेंगे जो देखने में मोटे थोड़े लगे, बहुत ज़्यादा पतले तो नहीं लग पाएंगे लेकिन हाँ बहुत ज़्यादा मोटे भी ना हो। और यहाँ पर देखिए एलोवेरा है, एलोवेरा का प्लांट मैंने लगाया है। तो ये थोड़े से पतले जो सूखने लगा है वो एलोवेरा लिया है। और यहाँ पर देखिए एक मिठाई का डिब्बा है, थोड़ा हाइट है इसका, बहुत ज़्यादा पतला नहीं है और लंबाई भी बहुत अच्छी है। तो उसमें मैंने ये फुली रेत लिया है और इसको नीचे से होल करके नीचे कपड़ा डाल दिया है प्लास्टिक का, तो उसमें मैंने लगाऊंगी। और यहाँ पर देखिए सभी कटिंग मैंने ले लिया है।
थूजा प्लांट की। तो जो कटिंग में ब्रांच थे उस सबको मैं अलग-अलग कर देती हूँ ताकि बहुत सारे ब्रांच बन जाए। कोई भी दोस्तों कटिंग लगाने के लिए एक दो कटिंग नहीं लगाएंगे, हम चार पांच कटिंग लगाएंगे ताकि दो तीन तो सक्सेस हो ही जाए। तो देखिए सभी की जो पत्तियां हैं वो सबको रिमूव कर देती हूँ और ऊपर की जो टिप्स होती है ना वो, वो बस मैं रहने दूँगी ताकि उसको एनर्जी मिल सके। और ऐसा माना जाता है कि अगर प्लांट के ऊपर वाली टिप्स रहता है तो वो जल्दी ग्रो हो जाती है। तो देखिए मैंने ये एलोवेरा जेल ले लिया है और आप इसमें जेल भी लगा सकते हैं। अगर आपके पास कोई रूट हार्मोनल नहीं है तो आप उसके बाद एलोवेरा ले सकते हैं या फिर फंगिसाइड ले सकते हैं। तो कोई भी लगाकर आप इसको आसानी से लगा सकते हैं। तो मेरे पास एलोवेरा यहीं छत पे था, उसको मैंने कट करके और इसमें डिप करके बस ऐसे डिप करते जाना है रेत में। तो देखिए मैंने पहले एलोवेरा जेल लगा रही हूँ इसके रूट, रूट में और उसके बाद से उस रेत में मैं डिप करते जा रही हूँ। इस तरह सभी कटिंग को इसी तरह मैंने लगा दिया है। और ये जो मेरा जो बालू है ना, रेत जिसे कहते हैं, वो बिल्कुल सूखा हुआ है, तो उसको पूरी तरह गीला कर देंगे और हमेशा उसमें मॉइस्चर रहना चाहिए, क्योंकि अगर मॉइस्चर नहीं रहेगा, सूख जाएगा तो ये प्लांट भी नहीं लगेगा। कुछ गलतियां मैंने पिछले बार ऐसे की थी तो मेरा प्लांट मर गया था। तो इसके चलते देखिए ये हमेशा जहाँ भी रखें हम, क्योंकि इसको सेमी शेड में ही रखेंगे, ये सेमी शेड का ही प्लांट है तो कटिंग भी इसको सेमी शेड में ही रखेंगे। तो इसको हमेशा मॉइस्चर रखिएगा और हमेशा इसमें पानी सुबह शाम डालते रहेंगे तो ये हमेशा मॉइस्चर रहेगा। और इस तरह प्लांट ये बहुत जल्दी पंद्रह बीस दिन में ही ये प्लांट लग जाता है। तो इस तरह ये कटिंग मैंने पाँच छः कटिंग मैंने तैयार कर दिए हैं और देखिए इसमें से कितने सक्सेस होते हैं वो मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने कामों में व्यस्त रहें। बाय।